BHOPAL ACADEMY के ऑनलाइन इंग्लिश प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि पिछले लेक्चर में मैंने इंट्रोड्यूस किया था हिस्ट्री को, और अगर हम MPPSC के पेपर वन के पार्ट ए को देखें और उसके पहले यूनिट को पढ़ें तो उसमें हड़प्पा सिविलाइजेशन से लेकर टेंथ सेंचुरी एडी तक इंडिया में जो भी हिस्ट्री रही है उसके हमें पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल और कल्चरल एस्पेक्ट को पढ़ना है। तो अगर हम इसको देखें, अगर हिस्ट्री को अगर देखें तो सबसे पहला जो हमें जो चैप्टर पढ़ना होता है या जो पार्ट हमें पढ़ना होता है वो होता है हड़प्पन सिविलाइजेशन, या जिसको हम Indus Valley Civilization भी बोलते हैं। अब देखिए, जैसा मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कि ये जो Indus Valley Civilization या जो हड़प्पा सिविलाइजेशन है ये ब्रॉन्ज एज से रिलेटेड है, यानी कि ये प्रोटो हिस्ट्री के अंतर्गत आता है। अब यहीं से इंडियन हिस्ट्री चालू होती है, ठीक है। तो अगर आप Indus Valley Civilization की बात करेंगे तो इसकी जो हिस्ट्री का फॉर्मेशन हुआ है उसका जो सोर्स है वो है आर्कियोलॉजिकल। हमें खुदाई से बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हुई हैं जिससे हमें जानकारी मिलती है Indus Valley Civilization की। अब थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं। 1921 में दयाराम साहनी, इन्होंने पहली साइट हड़प्पा को एक्सकवेट किया था। अब देखिए, जैसा ट्रेडिशन होता है एक्सकवेशन का कि जो भी पहली साइट एक्सकवेट की जाती है उसी के नाम पे पूरा का पूरा सिविलाइजेशन का नाम रखा जाता है, इसलिए इसे हम हड़प्पा सिविलाइजेशन कहते हैं। वहीं दूसरी तरफ इसे Indus Valley Civilization भी बोलते हैं। अब इसका कारण आप समझिएगा, अगर आप इस सिविलाइजेशन को अच्छे से देखें तो इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज जो है उसी के आजू-बाजू में ये पूरी की पूरी सिविलाइजेशन बसी हुई थी, इसलिए इसे Indus Valley Civilization भी कहते हैं। अब देखिए, ये प्रोटो हिस्ट्री के अंतर्गत आता है, लेकिन हमारे सिलेबस में इसको इंक्लूड किया गया है। अब इंक्लूड किया गया है तो समथिंग इसमें कुछ तो इंपॉर्टेंट होगा। तो इंपॉर्टेंट क्या है तो आप समझिए। देखिए, ये Indus Valley Civilization जो चार सबसे एंशिएंट सिविलाइजेशन वर्ल्ड की है उसमें एक आता है। अगर आप इसके साथ के सिविलाइजेशन को देखें तो वो आपके मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, फिर आपका चाइना का सिविलाइजेशन, आपका इजिप्ट का सिविलाइजेशन, तो इन तीनों के साथ चौथा Indus Valley Civilization भी आप कह सकते हैं कि दुनिया की सबसे प्राचीनतम या एंशिएंट सिविलाइजेशन है, इसलिए इसे हमें हमारे जो सिलेबस है उसमें इंक्लूड किया गया है। अब कुछ बातें Indus Valley Civilization के बारे में हम बात करते हैं कि उसकी क्या विशेषताएँ हैं या क्या, क्या स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए, वैसे तो ये सिविलाइजेशन काफ़ी पुरानी है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो इसके कुछ रिमार्केबल फीचर्स हैं। पहला, टाउन प्लानिंग।
अगर आप इस सिविलाइजेशन के जो भी एविडेंस मिले हैं या जो आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स है, उससे हमें पता चलता है कि ये जो सिविलाइजेशन थी इसमें एक प्रॉपर टाउन प्लानिंग चला करती, करती थी और इसमें ग्रिडॉन पैटर्न का प्रयोग किया जाता था। ग्रिडॉन पैटर्न या जिसको हम चेस बोर्ड पैटर्न बोलते हैं, ये होता क्या है आप देखिए। ग्रिडॉन का मतलब होता है ऐसा स्ट्रेट या चेस बोर्ड पैटर्न जिसे बोलते हैं, ये इस तरह के पैटर्न को, तो ये पूरे के पूरे इस सिविलाइजेशन के अंदर जो शहर थी या जो टाउन हुआ करते थे वो इस पैटर्न पे बाकायदा डिजाइन किए गए थे। ये इसकी पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि इन सारे जो टाउन्स हुआ करते थे या सारे जो शहर हुआ करते थे, इनमें एक प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम था, जो बड़ी यूनिक बात है। अगर आप वर्तमान में भी देखेंगे, प्रेजेंट टाइम में भी, तो इंडिया में बहुत सारी सिटीज़ आपको ऐसी मिल जाएंगी जो बड़ी सिटीज़ हैं और जिनमें प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम आज भी नहीं है। लेकिन हम ये बात कर रहे हैं 2500 बीसी की, मतलब आज से नियरली अबाउट साढ़े चार हज़ार साल पहले। मतलब हमारे पास एक ऐसी सिविलाइजेशन थी जिसमें प्रॉपर टाउन प्लानिंग भी थी और साथ में प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम भी हुआ करता था। तो ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स इसको बड़ा इंपॉर्टेंट बना देते हैं इस सिविलाइजेशन को। साथ में हम इसकी तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। तीसरा कैरेक्टर इसका ये है कि ये जो सिविलाइजेशन हुआ करती थी इसका एक्सटर्नल ट्रेड काफ़ी अच्छी मात्रा में हुआ करता था और जो ट्रेड बैलेंस था वो Indus Valley Civilization के लोगों के तरफ झुका हुआ था। अब इसका मतलब आप समझिए, देखिए ट्रेड बैलेंस क्या होता है। अगर मैं इसको एग्जांपल से बताना चाहूँ, जैसे इंडिया और चाइना की हम बात कर लें, तो इंडिया और चाइना में अगर आप मान लें कि 100 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड हो रहा है, जिसमें से 60 बिलियन डॉलर का सामान चाइना हमें बेच रहा है और 40 बिलियन डॉलर का सामान इंडिया चाइना को बेच रहा है, तो आप अगर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करें आपस में तो आपको 20 बिलियन डॉलर का सामान चाइना ज़्यादा बेचता हुआ दिख रहा है। मतलब आप बोल सकते हैं कि जो ट्रेड बैलेंस है वो चाइना की तरफ झुका हुआ है। इसी तरह जब Indus Valley Civilization वाले एक्सटर्नल ट्रेड किया करते थे, अब जाहिर सी बात है मेसोपोटामिया इजिप्ट से किया करते थे तो या पर्शियन गल्फ से किया करते थे, तो वहां पर ट्रेड बैलेंस हमेशा Indus Valley Civilization के तरफ झुका हुआ रहता था। परिणाम या रिजल्ट क्या हुआ या उसके कॉन्सिक्वेंस क्या हुए कि ये जो सिविलाइजेशन था ये बड़ा ही प्रॉस्परस सिविलाइजेशन था। तो अब आप समझ गए होंगे इसकी जो दो तीन कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको स्टेट की कि इससे इस सिविलाइजेशन को या इस टॉपिक को हमारे हिस्ट्री में क्यों इंक्लूड किया गया है। आप बोल सकते हैं कि ये इंडिया का प्राइड है, ठीक है। चलिए अब इस सिविलाइजेशन के बारे में थोड़ी सी और डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये इस सिविलाइजेशन का एक्सपेंशन ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से कहां-कहां था। चलिए हम देखते हैं इसको।
तो देखिए, जैसा ये आपको ये मैप दिख रहा है और इसमें ये जो येलोइश पोर्शन है, मतलब अगर आप देखें तो ये जो पोर्शन है ये इस सिविलाइजेशन का एक्सपेंशन है। तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये आपको ऊपर में जम्मू कश्मीर के पास तक दिखता है नॉर्थ में, साउथ में ये नॉर्दर्न महाराष्ट्र के आसपास दिखता है, यहाँ पर ईस्ट में ये आलमगीरपुर ये आपको उत्तर प्रदेश में दिखता है, और ये जो वेस्ट है ये मकरान कोस्ट, कोस्ट है जो कि ईरान और पाकिस्तान का बॉर्डर है, कोस्टल एरिया है, यहाँ तक दिखता है। तो मतलब अगर आप इस सिविलाइजेशन को देखें तो इसका एक्सपेंशन वर्तमान के इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पोर्शन में है, ठीक है। अब ये इस सिविलाइजेशन की अगर बात कर ले तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हुआ करती थी। अब वो इंपॉर्टेंट साइट क्या-क्या थी? हड़प्पा, और जो दूसरी इंपॉर्टेंट साइट थी वो थी आपकी मोहनजोदड़ो, ठीक है ना। इन दोनों का कैपिटल साइट्स भी बोला जाता था। इसके साथ में अगर आप इधर आप गुजरात की तरफ देखें तो ये जो लोथल है ये इसका इंपॉर्टेंट कोस्टल साइड हुआ करता था। अब मैंने ये लोथल का मेंशन क्यों किया? क्योंकि ये एक्सटर्नल ट्रेड किया करते थे और ये आपका कोस्टल साइट्स था, साइट था, जिससे हमें ये पता चलता है कि जो ट्रेड इनका एक्सटर्नल हुआ करता था ये केवल लैंड से ही नहीं बल्कि ये सी रूट का भी इस्तेमाल करते थे ट्रेड करने के लिए, ठीक है ना। तो ये इनकी प्रॉस्पेरिटी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। चलिए हम इसके कुछ जो इंपॉर्टेंट साइट्स थे और उसको किसने एक्सकवेट किया है ये सारी चीजें आगे फर्दर देख लेते हैं। तो देखिए अगले स्लाइड में हम देखेंगे तो सबसे पहली साइट हड़प्पा, और इसको एक्सकवेट किसने किया था? दयाराम साहनी ने 1921 में। अब ये सिचुएटेड कहाँ है? तो ये रवि जो रिवर है उसके कोस्ट पे आपका सिचुएटेड है। मॉन्टगोमरी डिस्ट्रिक्ट जो है पंजाब का, पाकिस्तान में वर्तमान में है ये, ठीक है ना। अब इसमें इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स क्या थी इस साइट की? Sandstone statues of human anatomy, ठीक है ना। मानव की जो, जो शरीर है उसका सैंडस्टोन, सैंडस्टोन जो होता है बलुआ पत्थर, उसमें एक प्रारूप मिला है, ग्रैनरीज मिली है और बुलो कार्ट मिला है। मतलब आपके जो बुलॉक्स यूज होते हैं, आज भी अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में देखें तो बुलो कार्ट्स का प्रयोग किया जाता है। चलिए अब हम दूसरी साइट को देखें तो दूसरा इंपॉर्टेंट साइट है आपका मोहनजोदड़ो। अब इसको राखल दास बनर्जी ने 1922 में इसको एक्सकवेट किया था, ठीक है ना। अब ये इंडस रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। वर्तमान में ये लरकाना डिस्ट्रिक्ट, पंजाब, पाकिस्तान, ठीक है ना। अब ये जो साइट है ये Indus Valley Civilization की सबसे बड़ी साइट है और इसके अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो ग्रेट बाथ, ग्रेनरी, ठीक है ना, एक ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल का इमेज आपको मिलता है, पशुपति या महादेव का इमेज मिलता है, stalactite status of statue of beard man मिलता है, ठीक है ना। तो ये और वोवन क्लोथ्स का आपको यहाँ पर ट्रेस मिलता है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट साइट हो गई। तीसरी इंपॉर्टेंट साइट जो है वो है सुतका गेंडोर, ठीक है ना। स्टेन ने 1929 में इसको डिस्कवर किया था। इसी तरह चन्हुडारो, ये एनजी मजुमदार ने 1931 में डिस्कवर किया था। ये सिंध इंडस रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। इसी तरह अगले और साइट्स के बारे में हम देख लें तो वो है आपका आमरी, इसको भी एनजी मजुमदार ने 1935 में डिस्कवर किया, इंडस के बैंक पे था। फिर है आपका कालीबंगा, ये अमलानंद घोष ने 1953 में डिस्कवर किया था, घग्गड़ रिवर के को बैंक पे है जो कि राजस्थान में है। आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर जितने भी रिवर्स की अगर हम बात करेंगे वो सारी की सारी ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस की, ठीक है ना। उसके बाद लोथल की बात करते हैं तो हाँ इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है, जैसे अगर भोगवा रिवर की बात कर ले तो ये इंडस की ट्रिब्यूटरी नहीं है। तो ये आर राव ने 1953 में ये भोगवा रिवर रिवर के बैंक पे है, ठीक है ना। उसके बाद सुरकोटाडा, बनावली और ढोलावीरा, ये सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट साइट्स है इसके बारे में हमने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अब देखिए Indus Valley Civilization की अगर हम बात कर ले, साइट्स की बात कर ले, तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये सारे के सारे साइट्स, क्योंकि अगर आप एक्सपेंशन देखें तो एक बड़े ज्योग्राफिकल एरिया पे है, तो हम इसको कैसे बोल सकते हैं कि ये एक ही सिविलाइजेशन से रिलेटेड है। तो उसका आंसर ये है कि इन सारी साइट्स में जो कंस्ट्रक्शन का पैटर्न था वो ग्रिडॉन था, या जिसको हम चेस बोर्ड पैटर्न बोलते हैं, ठीक है ना। फ्यू एक्सेप्शंस थे। और देखिए बाकी, पहली ये खास बात जो कि इनको एक ही सिविलाइजेशन से जोड़ती है। दूसरी खास बात, इन सारे साइट्स में आपको कीटाडल मिलते हैं या सिटाडल जिसको हम प्रोनाउंस करते हैं वो मिलते हैं, ठीक है ना। अब इसमें भी कुछ एक्सेप्शंस हैं। प्लस तीसरी इनकी सिमिलैरिटी कि ये सारी की सारी साइट्स दो भागों में विभाजित होती हुई दिखती है, राइट साइड और लेफ्ट साइड, ठीक है ना।
अब इसमें एक एक्सेप्शन है ढोलावीरा। ढोलावीरा में तीन पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है ना। लेकिन ढोलावीरा के अलावा सारी की सारी साइट्स अगर आप देखेंगे तो वो दो पार्टों में डिवाइडेड है। तो ये सारे जो फीचर्स इसके जो सिमिलर हैं सारे साइट्स के, तो ये हमें बताते हैं कि ये सारा का सारा जो जितनी भी साइट्स है वो सारी की सारी एक ही सिविलाइजेशन से संबंधित है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि इसकी सबसे जो स्पेसिफिक फीचर था वो था इसका टाउन प्लानिंग। तो टाउन प्लानिंग के बारे में और हम डिटेल में देख सकते हैं। तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, अब ये जो है ये दोनों ही साइट्स में आपको सिटाडेल मिलता है। सिटाडेल मतलब वो थोड़ा सा बड़ा सा कंस्ट्रक्शन जिसमें रूलिंग या जो उस क्षेत्र के जो प्रभावशाली लोग हैं वो वहाँ पर निवासरत या निवास करते हुए आपको दिखते हैं। तो ये दोनों ही साइट्स में आपको ये मिलता है। अब इन सिटाडेल के नीचे आपको सामान्य जो शहर है वो आपको बसता, मतलब आप समझिए कि एक हाई प्लेटफॉर्म है, एक लोअर प्लेटफॉर्म है। तो हायर प्लेटफॉर्म पे आपको सिटाडेल कंस्ट्रक्ट हुआ आपको मिलता है और लोअर प्लेटफॉर्म में एक नॉर्मल सिटी होती है जिसमें आम लोग उस साइट के निवास या रसीद किया करते थे। उसके बाद अब देखिए ये जो साइट्स में जितने भी जो घरों का निर्माण हुआ था वो ग्रिड सिस्टम या जिसको हम ग्रिडॉन पैटर्न बोलते हैं वो है, वो फॉलो किया करते थे। इन सारी साइट्स में आपको ग्रैनरीज मिलेंगी। ग्रैनरीज क्या होता है? वो स्टोर हाउस जिसमें ग्रेन्स को स्टोर करके रखा जाता है। तो आपको इन सारे साइट्स में बड़े-बड़ी ग्रैनरीज मिलेंगी। उसके बाद अब अगली जो स्पेसिफिक फीचर है टाउन प्लानिंग की, कि इसमें बर्न्ड ब्रिक्स का प्रयोग किया जाता था। आप समझिएगा ये बड़ा ही नॉर्मल सी बात है, आज की डेट में अगर आप ब्रिक्स की बात कर ले तो वो बर्न नहीं होती है। देखिए अगर आप ब्रिक्स के का फॉर्मेशन या उस वो कैसे बनता है, अगर आप उसको थोड़ा सा ध्यान दें तो कैसा होता है कि आप मिट्टी से एक सांचे में लेकर ईंटों को बनाते हैं, उसको धूप में सुखाते हैं और उसके बाद उसको भट्टी में जलाकर फिर उसको और उसको स्ट्रेंथन करते हैं और उसका यूज़ कंस्ट्रक्शन में करते हैं। तो देखिए यही इसी मेथोलॉजी का प्रयोग जो है वो Indus Valley Civilization में भी किया जाता था। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये जो पैटर्न है ये आज से साढ़े चार हजार साल पहले यूज हो रहा था। इनफैक्ट जो उस समय की जो इनके साथ की जो सिविलाइजेशन थी जो कि बड़ी फेमस थी इजिप्ट सिविलाइजेशन, वहां पर भी कंस्ट्रक्शन ब्रिक्स से हुआ करता था, लेकिन उनके जो ब्रिक्स थे वो सन ड्राइड हुआ करते थे, वो बर्न्ड नहीं हुआ करते थे। तो देखिए इस जगह पर ये इजिप्ट के सिविलाइजेशन से भी ज़्यादा एडवांस सिविलाइजेशन हुआ करती थी। चलिए अगला हम इसके इसका वो देखते हैं ड्रेनेज सिस्टम।
अब देखिए जो ड्रेनेज सिस्टम था इनका, तो आपको मालूम है कि अगर आप नालियों का कंस्ट्रक्शन करेंगे तो पानी तभी निकल पाएगा जब आप उसमें एक स्लोप देंगे। तो ये जितनी भी साइट्स हुआ करती थी इन सब में ड्रेनेज सिस्टम का फॉर्मेशन इस तरह से किया गया था कि ये जो जो ड्रेन्स हुआ करते थे ये अपने आप, मतलब इसमें पानी रुका नहीं करता था, मतलब इनको बाकायदा साइंटिफिक तरीके से बनाया गया था इतने स्लोप देकर कि पूरी की पूरी पानी एक बार निकल जाए। और देखिए इसमें भी अगर आप ढोलावीरा के साइट को देखेंगे तो उसमें स्टॉर्म वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम था, मतलब आप ये समझिए कि उसमें पानी बड़ी तेजी से निकलता था और उसका इफेक्ट ये होता था कि जो भी कचरा अगर उस ड्रेन में फंसा हो वो भी उस प्रेशर के साथ में निकल जाया करता था। तो इसको हम बहुत ही एडवांस ड्रेनेज सिस्टम बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब देखिए ये जो पूरी की पूरी जो सिविलाइजेशन, मतलब ये जो साइट्स हुआ करती थी ये फोर्टिफाइड भी हुआ करती थी। फोर्टिफाइड मतलब चारों तरफ से किले बंद। अब फोर्टिफाइड होने से क्या होता है, ये सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा ही इंपॉर्टेंट हुआ करता होगा उस समय में। अगर कोई साइट अगर चारों तरफ से किले बंद है तो जाहिर सी बात है कोई भी मतलब एक्सटर्नल एग्रेशन, मतलब अगर छोटा थोड़ा बहुत एक्सटर्नल एग्रेशन हो तो उसको रोका जा सकता है, एनिमल्स के एडवेंट को भी रोका जा सकता है अगर वो बाकायदा फोर्टिफाइड हो। तो ये सारी की सारी साइट लगभग फोर्टिफाइड हुआ करती थी। तो ये इसके टाउन प्लानिंग की खास बात थी। आगे हम देखते हैं इसी में अगर हम एग्रीकल्चर की बात कर लें, जैसे हम बात कर रहे थे कि ये ट्रेड पे बहुत ज़्यादा रिलाई किया करते थे, एक्सटर्नल ट्रेड पे, और इनके साइट्स में ग्रैनरीज बड़ी-बड़ी मिली है। तो इसका ये सीधा सा मतलब है कि इनके पास या इनके एरिया में एग्रीकल्चर अच्छा खासा हुआ करता होगा और सरप्लस हुआ करता था जिसको ये स्टोर किया करते थे, और साथ में इस सरप्लस जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसको ये ट्रेड भी किया करते थे, ठीक है ना। तो एग्रीकल्चर की बात कर लें तो देखिए इनका एक जो लोकेशन हुआ करता था वो अगर आप देखें तो इंडस और उसके ट्रिब्यूटरी के आसपास था, मतलब ये एलुवियल प्लेन्स में ये रहा करते थे। अब जाहिर सी बात है एलुवियल प्ले प्लेन्स जो होते हैं आपको मालूम है फर्टिलिटी के मामले में ये बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल सॉइल होती है, तो यहाँ पर ये अच्छे खासे एग्रीकल्चरल एग्रीकल्चर किया करते थे और उससे अच्छा खासा एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन लिया करते थे, ठीक है ना। अब ये देखिए एग्रीकल्चर के लिए ये बुल्स का प्रयोग किया करते थे। अब इनकी जो एरिया हुआ करती थी, आपको कुछ एरिया में कैनाल्स का भी जिसको बोलते हैं एविडेंस मिला है, जिससे ये समझ में आता है कि ये इरिगेशन भी किया करते थे। पार्शली मिला है, लेकिन ये रिप्रेजेंट करता है कि इनको इरिगेशन के बारे में जानकारी थी। साथ ही अगर आप देखें तो ये अपने इस पूरे जो क्षेत्र था उसमें millets, wheat, barley, rye, peas, lentil, chickpea, mustard और कॉटन, इन सारी चीज़ों का प्रोडक्शन किया करते थे। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि Indus Valley Civilization का जो एग्रीकल्चर था वो काफ़ी एडवांस्ड फॉर्म में था। अब ये एडवांस फॉर्म में इसलिए था क्योंकि ये जिस ज्योग्राफिकल एरिया में थे वो ज्योग्राफी इनको फेवर किया करती थी, प्लस इन्होंने अपने तरफ से कुछ कैनाल्स का भी फॉर्मेशन कर रखा था जो कि इस पूरे एरिया को अच्छे तरीके से इरिगेट भी करती थी। ठीक है ना। चलिए अब हम आगे देखते हैं इसी Indus Valley Civilization के इकोनॉमी के बारे में। तो देखिए, पहले ही मैंने बताया था कि Indus Valley Civilization वाले लोगों का जो इकोनॉमिक स्टेटस था, या फिर अगर आप बोल ले कि इकोनॉमिक तौर पे ये बड़े ही प्रॉस्परस हुआ करते थे। कारण क्या था कि ये लगातार एक्सटर्नल ट्रेड किया करते थे। और देखिए, ये उस समय की बात है जब करेंसी का इजाद नहीं हुआ था। तो यहाँ पर इस समय में जो भी ट्रेड हुआ करता था वो बार्टर सिस्टम के अंतर्गत हुआ करता था। अब बार्टर सिस्टम में क्या होता है कि आप किसी कमोडिटी को देते हो और उसके एक्सचेंज में कोई दूसरी कमोडिटी लेते हो। तो Indus Valley Civilization वाले लोग जो एक्सपोर्ट किया करते थे तो वो क्या करते थे, ग्रेन्स को एक्सपोर्ट किया करते थे, कॉटन को एक्सपोर्ट किया करते थे, साथ में टेराकोटा के जो इमेजेस है उसको एक्सपोर्ट किया करते थे, और प्लस आपके ये जो बेड्स की जो ज्वेलरीज है वो एक्सपोर्ट किया करते थे। एक एक करके मैं समझाता हूँ। ग्रेन्स तो आप समझते हैं, उसके बाद कॉटन। कॉटन अगर आप देखें तो Indus Valley Civilization वाले लोगों से एसोसिएटेड है। कहा जाता है कि ये फर्स्ट थे जिन्होंने कॉटन का प्रयोग करके कपड़ा बनाना प्रारंभ किया था। ठीक है ना, तो मतलब इनकी लगभग उस समय कॉटन के ऊपर मोनोपोली हुआ करती थी। तीसरा मैंने बोला टेराकोटा के इमेजेस। अब टेराकोटा क्या होता है, देखिए मिट्टी के आप किसी तरह के स्कल्पचर का निर्माण करो, किसी इमेज का निर्माण करो और उसे भट्टी में पका लो, ठीक है ना, तो उसमें स्ट्रेंथ आ जाती है, तो उसे हम टेराकोटा बोलते हैं। तो टेराकोटा के इमेजेस का ये प्रयोग किया करते, एक्सपोर्ट किया करते थे। साथ में ये बेड्स, इनके यहाँ अगर आप देखेंगे तो बेड्स मेकिंग इंडस्ट्री थी। अब ये बेड क्या होता है, अगर आप इसको हिंदी में समझे तो मन का उद्योग। मन का क्या होता है, जैसे अगर आपने सोने का सोने की हार का निर्माण किया और उसमें कुछ रत्नों को जड़ दिया। तो वही वो जो जड़ने की और ये जो प्रोसेस होता है, इसी को हम मनका उद्योग बोलते हैं। तो ये इस तरह का भी काम किया करते थे। ये ज्वेलरीज का फॉर्मेशन किया करते थे जिसमें ये रत्नों का प्रयोग किया करते थे। तो इनकी बहुत सारी बेड्स की फैक्ट्रीज आपको, मतलब उसके जो एविडेंस है वो हमें प्राप्त होते हैं। अब देखिए, ये तो ये एक्सपोर्ट किया करते थे। अब इसके एक्सचेंज में, क्योंकि बार्टर सिस्टम था, तो ये इसके एक्सचेंज में क्या किया करते थे, तो एक्सचेंज में क्योंकि ये इजिप्ट, मेसोपोटामिया, इन सारे जगहों पे पर्शियन गल्फ में ट्रेड किया करते थे, तो वहाँ से ये गोल्ड, सिल्वर और जो प्रेशियस जेम्स है उसका इंपोर्ट किया करते थे। और देखिए, इन्हीं प्रेशियस मेटल और जेम्स के प्रयोग से ये बेड मेकिंग इंडस्ट्री का उपयोग करके उसे ऑर्नामेंट बनाकर फिर उसी एरिया में बेच दिया करते थे। तो मतलब अगर आप इनकी इकोनॉमिक स्टेटस को देखें तो ये इतने अच्छे ट्रेडर हुआ करते थे कि इनकी इस काल में ट्रेड बैलेंस इनके तरफ झुका हुआ था और ये बड़े ही प्रॉस्परस हुआ करते थे। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं एग्रीकल्चर के इकोनॉमी के बाद हम देखते हैं क्राफ्ट। क्राफ्ट की बात कर ले तो ये क्या-क्या करते थे। तो देखिए, ये कॉपर्स, कॉपर का यूज भी ये किया करते थे। खेतरी जो राजस्थान के अंदर जो कॉपर का बहुत बड़ा जो आपका एक माइन है, वहाँ पर उस समय में भी वहाँ उस माइन से ये कॉपर का प्रयोग किया करते थे और उससे बहुत सारे यूटेंसिल्स या ऑर्नामेंट्स का निर्माण किया करते थे। दूसरा मैंने बेड मेकिंग इंडस्ट्री का मेंशन किया, वो भी इनके क्राफ्ट के अंतर्गत आएगा। तीसरा वो जो आपके टेराकोटा के इमेजेस है वो भी आपके क्राफ्ट के अंतर्गत आता है। ठीक है ना, तो ये आप बोल सकते हैं कि क्राफ्ट के मामले में भी ये काफ़ी स्किलफुल हुआ करते थे। चलिए आगे हम देखते हैं इंस्टीट्यूशंस के बारे में। अब देखिए, जैसा मैंने बताया कि जो सोर्सेस होते हैं वो दो प्रकार के हो सकते हैं, लिटरेचर वाले सोर्स हो सकते हैं या आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग सोर्स हो सकते हैं। अब देखिए, लिटरेचर में अगर वो सोर्स मिलता है आपको तो आप एकदम एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि Indus Valley Civilization में एक जगह पर केवल इनका जो रिटर्न जो डॉक्यूमेंट है वो मिला है, लेकिन उसको आज तक डिसाइफर नहीं किया जा सका, उसको पढ़ा नहीं जा सका, तो हम उसको सोर्स के अंतर्गत इंक्लूड नहीं करते हैं। तो हम क्या करते हैं, आर्कियोलॉजिकल जो भी हमें एविडेंस मिले हैं उसके आधार पे हमने हिस्ट्री का फॉर्मेशन किया। तो अब आर्कियोलॉजी से हमें ये नहीं पता चलता है, पता चल सकता है कि उस समय या उस काल में इनका, इनके जो इंस्टीट्यूशंस थे वो किस प्रकार के थे।
अब देखिए, क्योंकि आर्कियोलॉजी से हम केवल अंदाजा या कयास लगा सकते हैं, अज्यूम कर सकते हैं, तो इनकी प्रॉस्पेरिटी को देखकर हम केवल ये अज्यूम कर सकते हैं कि जो भी इंस्टीट्यूशन थी वो बहुत अच्छे से फंक्शन करती थी, ठीक है ना। और इतने बड़े-बड़े जो आपके स्ट्रक्चर्स, जैसे बड़ी-बड़ी ग्रेनरीज दिखती है, तो इससे हम एज्यूम कर सकते हैं कि इनकी कोई म्युनिसिपैलिटी टाइप की एक इंस्टीट्यूशन हुआ करता होगा जो बहुत अच्छे तरीके से टैक्सेस का कलेक्शन करता होगा। क्योंकि देखिए, आप समझिए, अगर आप बात कर लें, जैसे अगर आप वर्तमान में म्युनिसिपैलिटी में रहते हैं तो देखिए रोड्स का कंस्ट्रक्शन हो या ड्रेनेज सिस्टम का हो, ये सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्युनिसिपैलिटी की होती है, ठीक है ना। अगर आप किसी बड़े शहर में देखेंगे रोड्स का कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा है, आपका ड्रेनेज पैटर्न बहुत अच्छा है, तो आप एकदम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो म्युनिसिपैलिटी है इसकी जो अर्निंग है वो बहुत अच्छी है, ठीक है ना। अब आप इसी चीज को Indus Valley Civilization में ले जाकर देखें तो Indus Valley Civilization में भी आपको बड़े-बड़े, जिसको बोले ना गवर्नमेंट या पब्लिक यूटिलिटी के बिल्डिंग्स दिखते हैं, रोड्स और वो जो आपका जो पूरा का पूरा टाउन प्लानिंग है वो सिस्टमेटिक दिखता है, ड्रेनेज पैटर्न बहुत अच्छा दिखता है। तो हम केवल अज्यूम कर सकते हैं कि म्युनिसिपैलिटी या एक लोकल गवर्नेंस जैसी कोई बॉडी होगी जो कि बड़ी ही इफेक्टिवली तरीके से टैक्सेस का कलेक्शन करती थी और उसको अच्छे तरीके से उसको इम्प्लीमेंट भी किया करती थी या उसको खर्च भी किया करती थी, ठीक है ना। तो हम इससे केवल ये अंदाजा लगा, हमें इससे ये नहीं पता चल सकता है कि वहां पर किस तरह का, किस फॉर्म ऑफ जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो फॉर्म है वो कैसा होगा। आइदर मोनार्कियल था, डेमोक्रेटिक था, रिपब्लिक था, हम अंदाजा नहीं लगा सकते। हाँ, क्योंकि हमें कोई भी ऐसी बड़ा सा पैलेस जैसा कुछ नहीं मिलता है या कोई ऐसी बिल्डिंग नहीं मिलती है जो कि एकदम यूनिक हो, तो इससे हम इतना अंदाजा जरूर लगा सकते हैं कि इसमें मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं था। कुछ हिस्टोरियंस ऐसा कहते हैं Indus Valley Civilization के बारे में कि यहाँ पर जो रूलर्स या जो रूलिंग क्लास हुआ करते थे वो ग्रुप ऑफ मर्चेंट्स थे, कोई एक मर्चेंट नहीं, एक समूह या एक ग्रुप हुआ करता था जो कि व्यापारियों का था। वो एक साथ मिलकर सामूहिक तौर पर इस पूरे के पूरे एरिया को गवर्न या रूल किया करते थे। तो बस हमें इतना ही अंदाजा लगता है इंस्टीट्यूशंस के बारे में। आगे हम देखते हैं इनके रिलीजन के बारे में। तो देखिए, अगर आप हड़प्पा की अगर या Indus Valley Civilization के पूरे साइट्स को देखें तो इनमें हमें रिलीजन से संबंधित कुछ चीज़ें प्राप्त हुई है, जैसे मदर गॉडेस का टेराकोटा इमेज, ठीक है। फिर आप एक यौगिक को देखेंगे जो कि आसन की मुद्रा में बैठे हुए हैं और उनके पैर के पास तीन चार जानवरों की इमेज मिलते हैं। इसे अज्यूम किया जाता है कि ये शिवा या शिव का है और इसके अलावा हमें शिवलिंग प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो ये तीन चीजें प्राप्त होती है जिससे हम अज्यूम कर सकते हैं कि इस Indus Valley Civilization में रिलीजन था। मदर गॉडेस ये आपको बता सकती है या ये बताती है या ये हम इससे अज्यूम कर सकते हैं या हिस्ट्री का फॉर्मेशन कर सकते हैं कि ये जो पूरी की पूरी सिविलाइजेशन थी ये मैट्रियर्कल थी, मतलब जिसको हम बोलते हैं मातृ सत्तात्मक। यहाँ पर जो फीमेल्स थी उनका इंपॉर्टेंस अच्छा हुआ करता था। अब अगर मेल गॉड, अब देखिए क्योंकि इनकी मदर गॉडेस की जो फिगरीन या फिर जो टेराकोटा इमेजेस है उसकी मात्रा लगभग लगभग हर साइड से मिली है, तो हम ये बोल सकते हैं कि ये पूरा का पूरा सिविलाइजेशन मातृदेवियों का आ, को पूजा करता था या उसको मतलब उनका उनसे रिलेटेड अपना प्रेयर और ऑफरिंग्स ये सब कुछ, कुछ किया करते थे। अब मेल गॉड की बात कर ले तो यहाँ पर शिवलिंग प्राप्त हुआ है। अब आपको मालूम है जो शिवलिंग है वो शिव का प्रतीक है और ये दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट शिवलिंग जो यहाँ से प्राप्त हुआ उसे माना जाता है। मतलब ये रिफ्लेक्ट करता है कि सिंबल्स के रूप में भी ये अपने ईस्ट या देवताओं का पूजन किया करते थे। तीसरा, वो जो शिव एक योगिक पुरुष का इमेज मिला है जिनके पांव के पास तीन चार जानवरों का उल्लेख है, तो ये बताता है कि ये जो शिव थे ये शिव नहीं, ये प्रोटो शिव या पशुपतिनाथ, ठीक है ना। मतलब शिव का जो प्रारंभिक स्वरूप है जहां पर वो एनिमल्स के इंचार्ज हुआ करते थे तो उनको हम पशुपतिनाथ बोलते हैं, तो वो इमेज भी आपको यहाँ पर मिलती है। तो देखिए कहीं ना कहीं इनका जो लिंकेज है वो सनातन धर्म के आसपास दिखता है, ठीक है ना। लेकिन हम कॉन्करेंट तरीके से या एकदम कंफर्म तरीके से कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि हमें ये सारी चीज़ें प्राप्त हुई हैं और इससे हम केवल अज्यूम कर रहे हैं। चलिए आगे हम देखते हैं। अब अभी तक मैंने एक्सप्लेन किया कि ये Indus Valley Civilization या ये जो पूरा की पूरी जो साइट्स हुआ करती थी ये कितनी डेवलप्ड थी, इनके पास टाउन प्लानिंग अच्छी थी, इनके पास ड्रेनेज सिस्टम अच्छा था, सब कुछ अच्छा था, एलुवियल प्लेन्स में रहा करते थे, इनकी इकोनॉमी अच्छी थी, प्रॉस्पेरिटी अच्छी थी। तो फिर सवाल ये उठता है कि क्या कारण था कि ये पूरी की पूरी सिविलाइजेशन समाप्त हो गई, डिक्लाइन कर गई, ठीक है ना। अब देखिए किसी प्रकार का कॉन्क्रीट हमारे पास प्रूफ नहीं है, लेकिन अलग-अलग हिस्टोरियंस अलग-अलग अपना मत देते हैं। हम उन सारे जो व्यूज़ हैं उनके या जो मत हैं उनको हम एक-एक करके देख लेते हैं कि क्या डिक्लाइन होने के क्या कारण है, ठीक है ना। और लास्ट में कंक्लूड कर लेंगे कि हम क्या कंक्लूड करें कि ये इतनी डेवलप्ड सिविलाइजेशन कैसे समाप्त हुई। तो चलिए करके देखते हैं।
तो अगर आप देखें तो कुछ जो स्कॉलर्स हैं या हिस्टोरियंस हैं उन्होंने नेचुरल फैक्टर को जिम्मेदार बताया है, ठीक है ना। कुछ हिस्टोरियंस जो हैं वो इंडो यूरोपियन ट्राइब्स को जिम्मेदार बताया है जिन्होंने यहाँ पर इस एरिया में आक्रमण कर दिया। तो सबसे पहले हम इंडो यूरोपियन ट्राइब्स की बात कर ले, जिसे हम आर्यंस भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो समझते हैं। अब देखिए, अगर Indus Valley Civilization की अगर बात कर ले तो वो इंडस और उसके ट्रिब्यूटरीज के वो जो एलुवियल प्लेन्स था उसी में ये पूरी की पूरी सिविलाइजेशन बसी हुई थी। अब जितना इनके पास जो इनकी जो प्रॉस्पेरिटी थी, तो हम एज्यूम कर सकते हैं कि प्रॉस्पेरिटी ने इन्हें फिजिकली बड़ा कमज़ोर बना रखा था। ये या फिर या आप ऐसा बोल सकते हैं ये बड़ा लेविश लाइफ जीते थे, ठीक है ना। तो लेविश लाइफ में होता क्या है कि आप फिजिकल लेबर कम किया करते हो और कहीं पर भी हथियारों के एविडेंस नहीं मिलते हैं। तो इससे ये समझ में आता है कि ये जो पूरी की पूरी जो साइट्स या जो ये पूरा का पूरा एरिया था, इन्होंने कभी लड़ाई के बारे में सोचा नहीं था, या फिर ये लड़ने वाली नहीं, ये जो कम्युनिटी या फिर ये जो लोग इस सिविलाइजेशन के हुआ करते थे ये लड़ने पर यकीन नहीं किया करते थे। ये असल में ट्रेडर्स हुआ करते थे, ये बिजनेसमैन या मर्चेंट्स अच्छा हुआ करते थे, इन्होंने कभी भी लड़ाई कोई नहीं की थी। अब देखिए, अगर आप थोड़ी सी ज्योग्राफी को ध्यान रख करेंगे तो इस साइट के बाहर अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो यूरोप या सेंट्रल एशिया का वो जो एरिया है वहां पर आपके इंडो यूरोपियन ट्राइब्स रहा करती थी। अब ये जो ट्राइब्स हुआ करती थी ये गायों को पाया पाला करती थी और गायों के पीछे एक वॉन्डरिंग ट्राइब्स थी, मतलब नोमैडिक लाइफ जिया करते थे। तो ये किसी तरह इस एरिया में इन्होंने एक्सेस पा लिया और क्योंकि वो लगातार गायों के साथ घूमा करते थे तो फिजिकली वो ज़्यादा ही, मतलब अगर उनको उनकी स्ट्रेंथ देखें तो फिजिकली वो ज़्यादा अच्छे बिल्डअप के थे। और उन्होंने जब ये ये जो साइट को देखा तो उन्होंने देखा पानी पर्याप्त मात्रा में है, भूमि अच्छी उपजाऊ है, तो उन्होंने Indus Valley Civilization वालों पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण कर दिया तो ये जो Indus Valley Civilization के लोग थे ये फिजिकली उन, उनके उनसे लड़ नहीं पाए और वो हार गए और उन्होंने उस साइट को छोड़ दिया। अब देखिए ये जो व्यू है ये कुछ हिस्टोरियंस का है, ठीक है ना। तो ऐसा माना जाता है और इसका उल्लेख अगर आप देखें तो ऋग्वेद में भी कहीं-कहीं उल्लेख मिलता है कि आर्य जो हैं जो बाहर से आकर इस सप्त सिंधु के क्षेत्र में उन्होंने निवास करना प्रारंभ किया, ठीक है ना। और दस रंजन वार का भी मेंशन मिलता है। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि यहाँ कुछ ऐसा वार सा हुआ होगा, लेकिन हम कंफर्म नहीं है। तो जब कंफर्मेशन ना हो तो हम दूसरे व्यूज की तरफ भी चलते हैं। तो दूसरा व्यूज क्या था, नेचुरल फैक्टर को उन्होंने जिम्मेदार बताया।
अब देखिए नेचुरल फैक्टर की जब बात होती है तो देखिए अगर आप वो गुजरात और वो पाकिस्तान वाला एरिया देखें तो देखिए उस एरिया में लगातार टेक्टोनिक मूवमेंट्स होते रहते हैं और उस समय में भी कोई टेक्टोनिक मूवमेंट हुआ होगा, परिणाम ये हुआ होगा कि उस एरिया का जो लैंड है वो थोड़ा सा अपराइज कर गया होगा। अब देखिए आपको मालूम है नदियां जो फ्लो करती हैं वो स्लोप्स में फ्लो करती हैं, अगर वो एरिया राइज कर गया तो मतलब सारी जो नदियां हैं वो अपना मार्ग परिवर्तित कर दी होंगी। और ऐसा माना जाता है कि उस समय सरस्वती, क्योंकि मैक्सिमम जो सिविलाइजेशन या जो साइट्स आपको मिलती है सरस्वती नदी पर मिलती है, जो कि वर्तमान में एक्सटिंक्ट हो चुकी है। और वो जो बड़ी नदी थी उसके दो बड़े ट्रिब्यूटरीज गंगा और यमुना को माने जाते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि लैंड के अपराइज होने से ये जो गंगा और यमुना जो सरस्वती की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी थी, उन्होंने अपना मार्ग परिवर्तन कर लिया। परिणाम स्वरूप सरस्वती जो थी वो सूख गई। और जैसे ये नदी सूखी तो उसके बैंक्स पे जितने भी साइट्स हुआ करते थे, पानी की कमी के कारण उन्होंने उस एरिया को अबेंडेंड कर दिया, छोड़ दिया। ठीक है ना, एक तो ये हो गया। दूसरा, अब देखिए एनवायरमेंटल चेंजेस के कारण क्या हुआ कि ये फ्लड जिसको प्लेन्स था उसमें रहा करते थे, मतलब नदियों के एकदम तट पे। और आपको मालूम है कि ये इंडस या उसकी जो ट्रिब्यूटरी से बेसिकली ये हिमालय से निकलने वाली नदी है और जिसमें पानी की क्वांटिटी अच्छी खासी होती है और फ्लड भी लगातार आता है। तो ऐसा माना जाता है कि फ्लडिंग भी एक रीजन था। मतलब हम नेचुरल फैक्टर्स की बात कर रहे हैं। तो पहला हमने बता दिया कि भैया नदियों ने या रिवर्स ने अपना रूट बदल लिया। दूसरा फ्लड, फ्रीक्वेंट फ्लड से ये बड़े परेशान हो गए और इन्होंने इस एरिया को अबेंडन कर दिया। तीसरा, अब देखिए मैंने आपको बताया था कि एग्रीकल्चर ये सरप्लस में एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन किया करते थे और उसी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को ये एक्सपोर्ट भी किया करते थे और जो कि इनकी प्रॉस्पेरिटी का एक रीजन था। अब देखिए क्या था कि आप लगातार अगर किसी लैंड को लगातार उसमें एग्रीकल्चर करते जाएंगे और किसी प्रकार का मैन्योर का प्रयोग नहीं करेंगे तो धीरे धीरे करके वो ज़मीन डिग्रेड होने लगेगी। डिग्रेड होने लगेगी तो जो आपका प्रोड्यूस है वो धीरे धीरे कम होने लगेगा। और देखिए Indus Valley Civilization का जो फाइन बैलेंस पे ये जो सिविलाइजेशन टिकी हुई थी ये अपने ट्रेड के कारण टिकी हुई थी। और जब आपकी ट्रेड करने वाली जो वस्तु है उसी का शॉर्टेज पड़ने लग जाए तो जाहिर सी बात है ये धीरे धीरे करके पूरी की पूरी सिविलाइजेशन गिर गई। अब एक और फैक्टर माना जाता है कि ऐसा चौथा फैक्टर ले लेते हैं, एपिडेमिक। ऐसा माना जाता है कि इन क्षेत्रों में महामारी फैली और उस जमाने में कोई ऐसा क्योर नहीं हुआ था जिससे मैक्सिमम साइट्स के लोग मर गए और जो बचे वो वहाँ से भाग गए, ठीक है ना। परिणाम ये हुआ कि ये पूरी की पूरी साइट अबेंडेंड हो गई। अब अगर हम कंक्लूजन की तरफ देखें तो क्योंकि हमारे पास कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं है तो हम इनमें से किसी भी फैक्टर को नकार नहीं सकते। तो हम कंक्लूजन में ये बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारी न्यूमरस साइट्स हुआ करती थी, तो कोई एक फैक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं हो सकता है डिक्लाइन का। तो ये सारे के सारे फैक्टर एक साथ मिलकर इसके डिक्लाइन में इन्होंने कंट्रीब्यूट किया। अलग-अलग साइट्स पे अलग-अलग फैक्टर कंट्रीब्यूट किए, लेकिन अगर आप देखेंगे तो 1750 के आसपास जाकर ये पूरी की पूरी सिविलाइजेशन लगभग समाप्त हो जाती है। और अगर आप देखेंगे तो जो अगली जो भारत में जो अगला सिविलाइजेशन आता है जिनको हम आर्यंस बोलते हैं या जिसको हम वैदिक कल्चर, वैदिक इरा जो चालू होता है वो 1500 बीसीई में चालू होता है। मतलब Indus Valley Civilization के समाप्त होने और आर्यंस के स्थापित होने के बीच में हमें 250 साल का गैप मिलता है, ठीक है ना। तो Indus Valley Civilization no doubt India की पहली सिविलाइजेशन थी, लेकिन ये कंटिन्यूअस सिविलाइजेशन नहीं है। बीच में वो जो 250 साल का गैप है जिसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है, तो उसके बाद ब्रेक हो जाता है। हाँ, उसके बाद जब वैदिक कल्चर, वैदिक सिविलाइजेशन चालू होता है तो वो आज तक लगातार, मतलब जिसके हम बोल सकते हैं कि कंटिन्यूअस सिविलाइजेशन है। और आपको एक और बता दूँ कि ये जो इंडिया की जो सिविलाइजेशन है ये वर्ल्ड की सबसे पुरानी कंटिन्यूअस सिविलाइजेशन है, ठीक है। तो चलिए, ये आपका Indus Valley Civilization से रिलेटेड मैंने आपको बता दिया, ओवरव्यू दे दिया और आपको बता दिया, डिस्क्राइब भी कर दिया। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंक्लूजन में हम आपको देख लेते हैं, क्योंकि हमारे सिलेबस में क्या बताया है कि जब भी आप हिस्ट्री को बताएँ तो उसमें पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल और कल्चरल एस्पेक्ट को बताएँ। तो मैं इसको एक बार लास्ट में समअप करता हूं और सबको अलग से कंक्लूड करता हूं। तो देखिए, जब हम पॉलिटिकल की बात कर लें Indus Valley Civilization की, तो अगर आप पॉलिटिकल एक्टिविटी की बात कर लें तो सबसे पहला आता है एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन में भी जो रूल करने का, जो शासन करने का जो प्रकार था, ठीक है ना, तो यहाँ पर हमें किसी प्रकार का एविडेंस नहीं मिलता है कि मोनार्कियल था या डेमोक्रेटिक था या रिपब्लिक था। हम ये बोल सकते हैं कि ग्रुप ऑफ मर्चेंट्स थे जो कि यहाँ पर शासन किया करते थे, ठीक है ना। दूसरा, इनकी जो लीगल एडमिनिस्ट्रेशन था वो कैसा था या जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, मतलब न्याय की क्या प्रक्रिया हुआ करती थी। तो क्योंकि हमारे पास रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं है तो हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। तीसरा, टैक्सेशन या रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन। तो देखिए ये क्या था, क्या परसेंटेज था, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन हम ये जरूर कह सकते हैं कि जो भी था इनका रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन वो काफ़ी अच्छा था, क्योंकि बहुत सारी पब्लिक बिल्डिंग्स का हमें एविडेंस इन साइट्स में या पब्लिक कंस्ट्रक्शन का एविडेंस मिलता है, ठीक है ना। उसके बाद मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, तो यहाँ पर किसी भी प्रकार के हथियार नहीं मिलते हैं, तो हम ये मान लेते हैं कि इनके पास किसी प्रकार की मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन नहीं हुआ करती थी, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं सोशल एक्टिविटीज के अंतर्गत। तो सबसे पहले डिवीजन ऑफ सोसाइटी, तो अगर हम देखें तो यहाँ पर वो जो वैदिक डिवीजन है आपका वर्ण व्यवस्था या जाति व्यवस्था, वो यहाँ पर नहीं थी। यहाँ पर डिवीजन कैसा था, एग्रीकल्चर करने वाले लोग थे, लेबर्स थे, ठीक है ना, जो वर्कर्स हुआ करते थे, दो हो गए। तीसरा रूलिंग क्लास जो ग्रुप ऑफ मर्चेंट्स थे वो हो गए, ठीक है ना। चौथा यहाँ पर सोल्जर्स मेंशन तो होता है सोल्जर्स, लेकिन ये वो सैनिक नहीं हुआ करते थे, ये चौकीदार जैसे लोग हुआ करते थे। मतलब आप समझिएगा सैनिक और चौकीदार में अंतर क्या होता है। जैसे अगर आप देखे होंगे आजकल बहुत सारे फेंस्ड कैंपस होते हैं, एक फेंस्ड कैंपस एरिया होता है जिसमें बहुत सारे अपार्टमेंट्स और बहुत सारे फ्लैट्स बने होते हैं, तो उसके बाहर एक गार्ड को बैठा दिया जाता है। उस गार्ड के पास हथियार नहीं होता है, केवल डंडा होता है, और उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, जो गेट के अंदर आता बाहर जाता है, एंट्री कराना, ठीक है ना, और अगर जानवर घुस जाए तो जानवर को बाहर निकालना। वो लड़के आपके अपार्टमेंट की रक्षा नहीं कर सकता है क्योंकि उसके पास हथियार नहीं है, बस वो देखता है, वो गार्ड करता है। तो इनके पास भी गार्ड की तरह एक कम, एक क्लास हुआ करती थी जो गार्ड किया करती थी। तो हथियारों की कोई इस यहाँ पर एविडेंस मिलता नहीं है। तो डिवीजन ऐसी थी सोसाइटी की। अब वुमेन्स की पोजीशन कैसी थी, तो मैंने आपको बताया इस लेक्चर में कि ये मैट्रियर्कल सोसाइटी थी, मातृ सत्तात्मक। अब देखिए मातृ सत्तात्मक अगर सोसाइटी होगी तो जाहिर सी बात है जो पोजीशन ऑफ वुमेन थी वो बहुत ही अच्छी थी। लोअर क्लास की बात कर लें तो लोअर क्लास देखिए यहाँ पर आपके जो फार्मर्स हो गए या जो पीसेंट्स हो गए और वर्कर्स हो गए, तो उन दोनों की पोजीशन काफ़ी अच्छी थी, क्योंकि अगर आप हड़प्पा में देखेंगे तो वर्क्समैन क्वार्टर मिलते हैं। मतलब आप समझिए कि अपने वर्कर्स के रेजिडेंस के लिए जब उन्होंने कंस्ट्रक्ट करके दिया है तो मतलब बाकी सारी एम्यूनिटीज़ भी वहाँ पर होंगी, तो आप बोल सकते हैं कि वर्कर्स की पोजीशन काफ़ी अच्छी थी इसमें, ठीक है ना। अब अगर फूड और क्लोथिंग की बात कर ले तो ये फूड में वेज नॉन वेज हर प्रकार का प्रयोग किया करते थे, और क्लोथिंग की बात कर ले तो यहाँ पर ट्रेसेस मिले हैं जिसमें वीवन क्लोथ मिला है, मतलब बुना हुआ कपड़ा जो कि कॉटन और वूल का है। तो मतलब ये कॉटन और वूल का प्रयोग भी किया करते थे कपड़े बनाने के लिए, और बाकायदा इन्हें बुनना मतलब वीविंग की जो कला होती है उसके बारे में जानकारी थी, ठीक है।
अब हम आ जाते हैं इकोनॉमिक्स के इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के ऊपर। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी में सबसे पहला आता है आपका एग्रीकल्चर। तो ये एग्रीकल्चर बहुत अच्छे तरीके से किया करते थे। इनका एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस सरप्लस में था, जिसको ये लगातार एक्सपोर्ट किया करते थे और ये प्रॉस्परस होते जा रहे थे, ठीक है ना। तो मतलब आप बोल सकते हैं कि इनका जो एग्रीकल्चरल एग्रीकल्चर था वो एडवांस फॉर्म में था, ठीक है ना। उसके बाद दूसरा आता है एनिमल हस्बेंड्री। तो कुछ जानवरों का मेंशन इनके सील्स पे मिलता है, तो ये समझ में आता है कि ये रियरिंग भी किया करते थे एनिमल्स की, ठीक है। उसके बाद हम इंडस्ट्रीज की बात कर ले तो बेड मेकिंग इंडस्ट्री, वो उनके उसके एविडेंस मिलते हैं, मतलब इनके पास इंडस्ट्री भी हुआ करती थी। ट्रेड की बात कर ले तो ये इंटरनल ट्रेड और एक्सटर्नल ट्रेड आपके मेसोपोटामिया, इजिप्ट और पर्शियन गल्फ के साथ करते हुए एविडेंस हमारे पास है। उनके सील्स Indus Valley Civilization से प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी ये हो गई। अब हम कल्चरल एक्टिविटीज के ऊपर चलते हैं। तो कल्चरल एक्टिविटी में सबसे पहला होता है फिलोसफी। तो देखिए यहां पर Indus Valley Civilization वालों को फिलोसफी के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। ये बड़ा रैशनल लाइफ जिया करते थे, जो सामने और जो यथार्थ है उसी पे भरोसा किया करते थे, ठीक है ना। तो फिलोसफी इस समय तक नहीं थी। दूसरा हम आर्किटेक्ट की बात कर लें तो आर्किटेक्ट, इनका जो टाउन प्लानिंग और जो ड्रेनेज सिस्टम है, आप उसको आर्किटेक्ट के अंतर्गत इंक्लूड कर सकते हैं, तो वो काफी एडवांस फॉर्म में था, ठीक है। तीसरा स्कल्पचर की बात कर ले तो यहाँ पर जो ब्रॉन्ज इमेज मिली है एक डांसिंग गर्ल की या स्टेल टाइट की जो इमेज मिली है, तो वो बताती है कि इनके पास स्कल्पचर की भी जानकारी थी, ठीक है ना। उसके बाद लिटरेचर की बात कर ले तो लिटरेचर देखिए एक स्टोन इंक्रिप्शन मिला है धोलावीरा के बाहर, लेकिन उस स्टोन इंस्क्रिप्शन में क्या लिखा है उसको आज तक डिसाइफर नहीं किया गया है, तो हम इसको मान लेते हैं कि ये लिटरेचर किसी प्रकार का नहीं मिला है। उसके बाद म्यूजिक, डांस, इन सब का भी कोई एविडेंस नहीं मिलता है, ठीक है। तो अगर आप उस सिलेबस के कंटेक्स्ट में देखें तो पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल और कल्चरल, ये सारी एक्टिविटीज़ को मैंने सम अप कर दिया। आप चाहेंगे तो ये सारा का सारा जो ये पीपीटी है, जो स्लाइड्स है, उसमें इनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया हूँ, ठीक है। तो Indus Valley Civilization के बारे में इतना ही। दूसरे लेक्चर में, अगले जो आने वाले लेक्चर में मैं आपको वैदिक एरा जो है, जिसका अगर आप टाइम पीरियड देखेंगे तो 1500 BCE से लेकर 600 BCE तक है, तो उसे मैं अगले लेक्चर में स्टार्ट करूंगा। Thank you.